हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है लोकेश ढाका और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल लर्निंग मंत्रा पर। तो एक जोक सुनाता हूं। एक बार एक मतलब एक महिला होती है, तो पुलिस वालों को खबर मिलती है वैसे उसने अपने पति को मार दिया है। पुलिस वाले पहुंचते हैं, जाकर अपने ऑफिसर को कॉल करते हैं, सर ऐसे ऐसे यहाँ पे एक महिला ने अपने पति को मार दिया है। तो अच्छा बोला क्यों, क्या हुआ? बोला सर वो पोछा लगा रही थी, गिल्ले पोछे में घुस गया। बोला अच्छा, तो फिर तुमने महिला को गिरफ्तार कर लिया? नहीं सर, अभी पोछा सूखा कहाँ है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पिछले लेक्चर में हमने जो पढ़ा था उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, वो देख लेते हैं। सबसे पहले राजनीतिक विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है? दूसरा क्वेश्चन है अरस्तु के गुरु का क्या नाम था? तीसरा क्वेश्चन है अरस्तु का संबंध यूनान के किस राज्य से था? क्वेश्चन नंबर चार है भारत की जनता में हम की भावना कहाँ से पैदा हुई? पांचवा क्वेश्चन है किसी राज्य को बनाने के लिए कितने तत्व चाहिए और वे कौन कौन से हैं? छठा क्वेश्चन है भारत के सभी राज्यों के पास ऐसी कौन सी चीज़ नहीं है जिससे उन्हें देश की संज्ञा नहीं दी जा सकती? सातवां क्वेश्चन है सरकार के कितने अंग हैं और वे कौन कौन से हैं? आठवां क्वेश्चन है सरकार का चौथा स्तंभ किसे कहा जाता है? नौवां क्वेश्चन है कानून की रक्षा कौन करता है? दसवां क्वेश्चन है संप्रभुता, प्रभुसत्ता या सोवरनिटी से आप क्या समझते हैं? ग्यारहवां क्वेश्चन है सरकार के अंगों में सबसे बड़ा अंग कौन सा है? और बारहवां क्वेश्चन है किसी देश में कानून बनाने का काम सरकार के किस अंग को दिया जाता है? ये वे क्वेश्चन है जो हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किए थे। अगर आपको ये क्वेश्चन आ रहे हैं इसका मतलब आपको ये लेक्चर आराम से देखना चाहिए। अगर नहीं आ रहे तो पहले पिछला लेक्चर देखिए ताकि इस बात को आप आराम से कनेक्ट कर पाएँ। तो आइए शुरू करते हैं लेक्चर। तो हमने देख लिया था भाई polity का मतलब सीधा है राज्य की व्यवस्था, राज व्यवस्था, राज्य कैसी कैसी व्यवस्थाओं से चल रहा है उसके बारे में। राजनीतिक व्यवस्था की आवश्यकता क्यों पड़ी? देखो क्या है, बेसिकली बहुत सारे इंसान हैं, जैसे खुद गांधी जी, कार्ल मार्क्स भी ये कहते थे कि भाई ऐसा हो सकता है कि एक समय आने के बाद इंसान को स्टेट, देश, राज्य व्यवस्था वगैरह की ज़रूरत ना पड़े, वो खुद से ही इतना समझदार होगा कि किसी कानून की ज़रूरत नहीं, वो अपने आप से ही अच्छे से चलेगा। लेकिन बहुत सारे विचारक ऐसा मानते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता। इंसान जो है इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है कि वो सभी के सभी इतने ज़्यादा इनलाइट हो जाएं, खुद से ही इतन, इतना दिमाग उनमें आ जाए कि वे अपने आप बिना कानून के चलते रहे, ऐसा लगभग इम्पॉसिबल है। बेसिकली राजनीतिक व्यवस्था की आवश्यकता पड़ी क्यों? वो कारण है कि पहले क्या था, पहले ताकत का राज होता था। तो जो ताकतवर होता था वो अपना अपनी मर्जी से अपनी चीज़ें जो चाहता था वो ले लेता था। तो क्या है कि ताकत के माहौल में कमज़ोर इंसान भी अपना विकास कर पाए, उसके लिए ज़रूरी है कि राजनीतिक व्यवस्थाएं हों, कानून हो। कानून व्यवस्थाएं होंगी तो सब उस कानून के दायरे में आएंगे, चाहे वो ताकतवर है चाहे कमज़ोर है। तो कल्याणकारी राज्य हैं आज के दिन दुनिया में चल रहे हैं, उनमें ज़रूरी है कि हमें हर इंसान के व्यक्तित्व का विकास करना है, चाहे वो शारीरिक तौर पर कमज़ोर है चाहे ताकतवर है। इसीलिए राजनीतिक व्यवस्था की आवश्यकता पड़ी है। और अगली जो चीज़ है वो है टाइप्स ऑफ सिस्टम। हम कुछ सिस्टम्स के बारे में समझेंगे कि भाई दुनिया में कैसे कैसे सिस्टम चले या किस किस टाइप के सिस्टम आपको देखने को मिल सकते हैं। या आपने नाम सुना होगा, जैसे शब्द है राजतंत्र, मोनार्की। अगर कोई देश हो जिसका एक राजा हो और उसके हिसाब से सिस्टम चलता हो, उसी के हिसाब से कानून बनते हो, तो उसको मोनार्की कहा जाता है। दूसरा सिस्टम उसको कहते हैं डिक्टेटरशिप, तानाशाही। मतलब जैसे स्टालिन, मुसोलिनी, हिटलर, ये तानाशाह थे, ठीक है। इन तानाशाहों के हिसाब से जब देश चलता है, इनकी मर्जी से देश चलता है, मतलब इनके ऊपर किसी का अंकुश नहीं होता, ये बिल्कुल निरंकुश शासन करते हैं। अल्टोक्रेसी भी कह सकते हैं इसको, एक तरीके से तानाशाही होती है, एक इंसान पूरी सिस्टम को कंट्रोल में कर ले। अल्पतंत्र, ओलिगार्की, मतलब एक गुट, एक ग्रुप जो है, छोटा सा ग्रुप, मान लो जैसे एक तो डिक्टेटर होता है अकेला, या उसकी बजाय आठ दस पंद्रह आदमी, उन्होंने मिलके ताकत से और चीज़ों से सिस्टम बना के और तब देश को चलाना शुरू कर दे, तो उसको कहते हैं ओलिगार्की, अल्पतंत्र। धर्मतंत्र का मतलब जब धार्मिक पुस्तकों से देश चलने लग जाए तो उसे धर्मतंत्र कहा जाता है। देश का नाम है वेटिकन सिटी, तो धर्म के हिसाब से देश चलता है। ऐसे पहले होता था ये तिब्बत नाम का देश था, ये सब धर्मतंत्र के उदाहरण है। कुलीन तंत्र का मतलब है किसी परिवार का, किसी वंश का या किसी सरनेम के नाम से जब मतलब एक कुल को, एक कुल को ताकतवर बनाया जाए भाई कि हम भगवान ने भेजे हैं या इस कुल को मान्यता भाई ये राज करने की, तो पूरा कुल जब शासन करता है, उस कुल को ही ताकत हो शासन करने की, तो उसको कहते हैं कुलीन तंत्र। भीड़ तंत्र का मतलब जब ग्रुप में बिना दिमाग के भीड़ भावनाओं से जब डिसीजन लेती है तो उसे भीड़ तंत्र कहते हैं। मॉब लीचिंग वगैरह आजकल भी चल रहा है, आपने शब्द सुना होगा, मतलब भीड़ के द्वारा किसी की हत्या कर देना टाइप का शब्द। धन तंत्र का मतलब है प्लूटोक्रेसी। धन तंत्र का मतलब सिंपल सा है, जब आप जैसे क्या होता था पहले जो अपना डेमोक्रेसी होती थी, लोकतंत्र होता था, उसमें भी इंसान जो गरीब थे उनको सबको वोट डालने का अधिकार नहीं होता था। वोट वही डालते थे जिसके पास एक, एक इनकम होती थी और साथ ही वो मतलब इनकम टैक्स वगैरह भरता था। आज के दिन भी आप कह दे तो किसी का इलेक्शन लड़ना इतना आसान नहीं है, इतना पैसा चाहिए कि भाई आप ठीक ठाक पैसा खर्च करने वाले होंगे तो ही आप इलेक्शन लड़ पाएंगे, और लड़ने के बाद जीतना वो अलग बात है। तो आज के दिन इलेक्शन वही जीतते हैं जिसके पास ठीक ठाक धन की पावर होती है। औसत तंत्र का मतलब है बेशक इंसान मतलब काफ़ी समझदार हैं, ईमानदार हैं, काबिल हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ औसत आदमी जो वाकपटु हैं, बोलने में बहुत ज़बरदस्त हैं, अपनी बातों से ही वो वोट खींच लेते हैं, ऐसे तंत्र को औसत तंत्र कहा जाता है। निरंकुश तंत्र का मतलब वही है भाई, जिस शासन के ऊपर किसी का अंकुश ना हो, जैसे राजा है तो उसी के कानून होंगे, उसी की इच्छाएं होंगी, जो वो चाहेगा वो होगा, उसको निरंकुश तंत्र कह देते हैं। गुणतंत्र, मेरिटोक्रेसी, जब इंसान को बड़े पद उनके गुणों के हिसाब से दिए जाएं तो उसे गुणतंत्र कहा जाता है। जो बड़े तबके के लोग होते हैं, समाज के ऊपरले तबके के लोग होते हैं, वे इससे बहुत खुश रहते हैं क्योंकि उनके पास उनको लंबे समय से सुविधाएं हैं तो वो अपने व्यक्तित्व का पूरा विकास कर लेते हैं। जो निचले तबके के लोग हैं वो इससे थोड़ा सा मतलब मना करते हैं, भाई ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए क्योंकि वे अपने व्यक्तित्व का अच्छे से विकास नहीं कर पाए। वृद्ध तंत्र का मतलब बड़े पदों पर केवल वृद्ध इंसानों को बैठने की इजाज़त हो तो उसे वृद्ध तंत्र कहा जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है भाई ज़्यादा इंसान बड़ा हो गया तो उसके पास एक्सपीरियंस ज़्यादा होता है। गणतंत्र, रिपब्लिक, जब किसी देश का जो राष्ट्राध्यक्ष है, मान लो हमारे देश का प्रेसिडेंट, उस राष्ट्राध्यक्ष की जो चुनाव हो रहे, इलेक्शन हो रहे हैं, वो या तो जनता द्वारा, पॉपुलेशन के द्वारा डायरेक्टली हो, या पॉपुलेशन एमएलए एमपी वगैरह को चुने और वे जाके राष्ट्रपति को चुन ले, इनडायरेक्टली हो, मतलब उन्होंने इनको वोट दिया और उन, उन्होंने राष्ट्रपति को वोट दिया। तो किसी देश का अगर राष्ट्राध्यक्ष है वो जनता द्वारा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली चुना जाए तो उसे गणतंत्र कहते हैं, रिपब्लिक। जैसे इंग्लैंड एक ही रिपब्लिक नहीं है क्योंकि इंग्लैंड का जो राजा होता है वो जन्मजात होता है, ठीक है, वंशानुगत पद है, तो वो गणतंत्र नहीं है। लोकतंत्र का मतलब पहले प्राचीन इतिहास में होता था, पूरी जनता कबीले टाइप की होती थी तो पूरी जनता ही शासन करती थी, बेसिकली जनता ही डिसाइड करती थी हमारे कबीले में क्या कानून बनेगा क्या नहीं। समय बदला तो लोकतंत्र की परिभाषाएं भी बदल गई। जैसे लोकतंत्र का मतलब है यहाँ पर जो बड़े पदों पर जो आदमी है वे जनता में से चुने जाएं, जनता के द्वारा चुने जाएं। अब्राहम लिंकन की काफ़ी पॉपुलर एक मतलब स्टेटमेंट है, लोकतंत्र का मतलब जनता में से, जनता के लिए, जनता के द्वारा। संविधानवाद और है गैर संविधानवाद का मतलब ऐसा देश जो संविधान की लिखे कानूनों के हिसाब से चलता हो, उससे बाहर किसी की ताकत ना हो, और गैर संवैधानिक मतलब जो संविधान को ना मानते हो, अलग तरीके से अपना देश चला रहे हो। ऐसे ये अलग अलग टाइप के सिस्टम और भी सिस्टम है, उनको भी डिस्कस करते हैं। देखो जो शासन की प्रणालियां हैं वे दो आधारों पे बताई गई हैं, जो करंटली आपको समझना है। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चंस हैं जो आप समझेंगे तो इस इस सेक्शन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। जो ये सेक्शन हमने समझा है इसमें आते हैं कई बार वन वर्ड सब्सटीट्यूशन टाइप के, कि मोनार्की क्या है या ओलिगार्की क्या है, ऐसे टाइप का क्वेश्चन आ जाता है भाई। लेकिन क्या है जो ये सेक्शन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है और मतलब काफ़ी चीज़ें आपको एग्जाम में क्लियर होनी चाहिए, तब आप इन चीज़ों का आंसर दे पाएंगे। तो शुरू करते हैं। जो सिस्टम का जो प्रकार है, पहला सिस्टम का प्रकार है वो है केंद्र राज्य संबंधों के आधार पर, on the basis of centre state relation.
अगर केंद्र सरकार जैसे भारत सरकार और राज्य सरकार मतलब हरियाणा सरकार, पंजाब सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार, तो देश की जो भी अलग अलग सरकारें हैं उनके आपस में कैसे संबंध, उनके आधार पर जो देश बनता है उसको कहते हैं, पहला देश का प्रकार उसको कहते हैं परिसंघात्मक देश, confederation. आइए समझ लेते हैं। तो देश का शब्द है confederation, मतलब परिसंघात्मक देश। इस confederation में क्या होता है, एक होती है सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार, और इसके सामने बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट होती है। इनके अंदर क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट टाइप का साइन हो जाता है कि भाई हम क्या करेंगे, बेसिकली हम सब चीज़ों को बराबर बांटेंगे। तो सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट बिल्कुल बराबर होती हैं, इज इक्वल टू होती हैं। और अगर इक्वल हैं एक दूसरे के तो हर चीज़ बराबर होगी। भाई घर में एक पिता है, कई सारे बच्चे हैं, और उन्होंने कहा पापा बात ऐसी है, जीवन आपका भी हमारा भी, जो आपको चाहिए सब बराबर हमें चाहिए। तो पिता ने कहा ठीक है बेटा, जो भी मिलेगा सबको बराबर बटेगा। तो घर में जो कुछ आएगा वो सब दो आएंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए इस देश में एक संविधान होता है सेंटर का और एक संविधान होता है स्टेट का, मतलब स्टेट के अपने संविधान, सेंटर के अपने संविधान। ऐसे ही एक नागरिकता होती है सेंटर गवर्नमेंट की और एक नागरिकता होती है स्टेट गवर्नमेंट की। तो दो दो नागरिकता होती हैं, एक सेंटर गवर्नमेंट की, एक स्टेट गवर्नमेंट की। ऐसे ही इस सेंटर गवर्नमेंट की अलग जुडिशरी, इस सेंटर गवर्नमेंट की अलग एग्जीक्यूटिव, इस सेंटर गवर्नमेंट की अलग लेजिस्लेटिव होती है। तो कानून बनाने वाले अलग, कानून लागू करने वाले अलग, और कानून की रक्षा करने वाले, न्याय करने वाले अलग। सेम स्टेट गवर्नमेंट में है, विधायिका अलग, कार्यपालिका अलग और न्यायपालिका इनकी अलग। जैसे ऊपर राष्ट्रपति, नीचे राज्यपाल, ऊपर पार्लियामेंट, नीचे लेजिस्लेटिव असेंबली, ऊपर supreme court, high court, district court अलग, इनमें हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अलग। ऐसे टाइप का सिस्टम होता है। जो संसद होती है, पार्लियामेंट होती है, उस संसद के अंदर बेसिकली दो सदन होते हैं। एक सदन होता है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए और एक सदन होता है स्टेट गवर्नमेंट के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली पब्लिक के लिए सदन बनाती है और स्टेट गवर्नमेंट अपने विकास के लिए सदन बनाती है। जैसे भारत में आप देखेंगे एक है लोकसभा और एक है राज्यसभा, मतलब राज्यों की सभा। ये आप समझ पाए होंगे कि बेसिकली एक confederation देश क्या है। अगली जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको समझनी है वो ये है कि जो स्टेट है ना, ये जब चाहे देश से अलग हो सकते हैं।
अगर ये चाहें कि हमें देश से अलग होना है तो ये जब चाहें देश से अलग हो सकते हैं। ऐसे देश को confederation कहा जाता है। मतलब जो पिता है ना, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट, वो इतनी ताकतवर नहीं है कि स्टेट्स को रोक सके। वे जब चाहें, जैसे पिता है कमज़ोर है और उसके बच्चे जब चाहें उससे अलग हो सकते हैं, ऐसे देश को confederation कहा जाता है। दुनिया में सबसे पहले जो देश बना था उसका नाम था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जो एक संविधान उन्होंने बनाया और उन्होंने सत्रह सौ नवासी ईस्वी में संविधान लागू किया था। और उस संविधान के लागू करते उन्होंने साथ में लिखवा दिया कि हम एक confederation है। अब घटना क्या घटी, ये है अमेरिका, North America का ये मैप आप देख पा रहे हैं। इसमें ये जो देश आप दिख रहे हैं ये अलास्का है और ये बाकी अमेरिका है। यहाँ पे एक आइलैंड है हवाई। ये लगभग पचास राज्यों का एक देश है अमेरिका। तब ये लगभग मेन मेन हिस्सा ही मान लो ये था। तो जो संविधान लागू हुआ तो लागू होने के बाद लगभग 1860 ईस्वी में इलेक्शन थे। इलेक्शन हुए, इलेक्शन थे प्रेसिडेंट के, राष्ट्रपति के जो इलेक्शन थे उनमें राष्ट्रपति खड़ा हुआ अब्राहम लिंकन। और अब्राहम लिंकन ने कहा भाई यदि मैं अमेरिका का राष्ट्रपति बन गया तो मैं अमेरिका में दास व्यवस्था को समाप्त कर दूंगा, जो भी स्लेवरी सिस्टम है उसको अबोलिश कर दूंगा मैं बिल्कुल। तो उन्होंने क्या किया भाई, अब जो नॉर्थ स्टेट थे और साउथ स्टेट थे, जो नॉर्थ स्टेट थे वहाँ पर इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा थी, बड़े बड़े उद्योग लगा रखे थे, और जो साउथ के जो स्टेट थे वहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा था। तो जो इंडस्ट्री वाले जो स्टेट थे उनको ये पता था भाई कि अगर दास फ्री हो जाएंगे सभी के सभी तो हम यहाँ पर उद्योगों में उनको काम दे देंगे, मजदूर बना देंगे भाई और आराम से काम करवाएंगे और हमें फ़ायदा है। तो वे खुश थे, तो उन्होंने अब्राहम लिंकन का पूरा साथ दिया। जो साउथ स्टेट थे उनको लगा भाई कि अगर दास फ्री हो गए तो अब तो खेती करवा लेते हैं भाई, एक बार दास खरीदा तभी पैसे देने हैं, पूरी ज़िंदगी भर काम करवाना है, अब उसके बाद उसको पगार कौन देगा, मजदूरी कौन देगा, और दास व्यवस्था अगर ख़त्म होगी तो सारा खेल खराब हो जाएगा। तो उनको याद आया कि हम तो एक confederation है, हम जब चाहें देश से अलग हो सकते हैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने घोषणा कर दी कि हम एक अलग राष्ट्र हैं, हम अमेरिका में है ही नहीं। अब्राहम लिंकन जब राष्ट्रपति बने तो उनको लगा भाई अगर ये कानून लागू हो गया तो सारा सिस्टम खराब हो जाएगा। तो उन्होंने कहा हम अमेरिका में है ही नहीं। इस वजह से अमेरिका में नॉर्थ और साउथ अमेरिका के स्टेट्स, मतलब अमेरिका नाम के देश के नॉर्थ स्टेट और साउथ स्टेट्स के बीच एक युद्ध हुआ जिसको कहते हैं अमेरिकन सिविल वॉर।
तो अमेरिकन जो सिविल वॉर था वो 1861 ईस्वी से और लगभग 1865 ईस्वी तक चला, चार साल तक लड़ाई चली। तो बात गई सुप्रीम कोर्ट में, यदि किसी देश में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की लड़ाई हो जाएगी तो इस बात का निपटारा करेगी कौन? उसकी सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट के पास भाई केस चला गया, तो सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे उन्होंने सोचा भाई अगर मैंने फैसला दे दिया कि हाँ अमेरिका एक confederation है और आप जब चाहे अलग हो सकते हैं, अमेरिका के दो देश बन जाएंगे। और उन्होंने कहा कि नहीं, अमेरिका एक confederation नहीं, अमेरिका एक federation है। और federation क्या होता है ये समझ लेते हैं। federation का सिंपल सा मतलब है सेम सिचुएशन ऐसी की ऐसी जो हमने देखी थी। सिचुएशन ये है कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और काफ़ी सारी स्टेट गवर्नमेंट्स होती हैं। जैसे एक केंद्र सरकार, लगभग या अट्ठाईस राज्य सरकारें हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि जो भी चीज़ होगी वो बराबर बटेगी, सब कुछ बराबर होगा, वही दो नागरिकताएं होंगी, एक केंद्र की एक राज्य की, वही संविधान होंगे, वही वही अलग अलग ऑर्गन्स होंगे, वही संसद में दो सदन होंगे। लेकिन क्या है सबसे मेन चीज़ कि जो स्टेट गवर्नमेंट है ना, उसको इतनी ताकत नहीं जा, दी जाती कि वो देश छोड़ के अलग हो जाए, वो देश छोड़ के नहीं जा सकते। इस देश को federation कहा जाता है, संघात्मक देश। अब संघात्मक देश दुनिया में कौन है? तो दुनिया में संघात्मक देश जो पहले बनाया गया था वो था कनाडा। अब अगर आप भारत के संविधान को पढ़ेंगे तो पूछेंगे भारत के संविधान की संघात्मक जो खूबियां हमने कहाँ से ले रखी हैं, तो वे हमने ले रखी हैं कनाडा से। अब बात ये आती है कि अगर आपको यही नहीं पता कि संघात्मक होता क्या है तो आप क्या समझेंगे। इसीलिए ज़रूरी है कि शब्दों को समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो संघात्मक देश आपको समझ में आ गया होगा। अब तीसरा जो टाइप का देश है वो है एकात्मक। एकात्मक देश का मतलब क्या होता है? एकात्मक देश का मतलब होता है यूनिटरी। इसका मतलब है कि जिस देश में केवल सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट ना हो, स्टेट हो ही नहीं, केवल केंद्र सरकार हो बेसिकली, और वो पूरे देश को ही संभाल ले, तो उसको कहते हैं यूनिटरी, एकात्मक देश। जैसे ये सबसे पहला जो देश बनाया गया था, देश का नाम था इंग्लैंड। इंग्लैंड नाम का जो देश है वो एकात्मक देश है। यहाँ पे सब कुछ सिंगल होता है। सब कुछ सिंगल का मतलब क्या है कि यहाँ पर नागरिकता एक होगी, संविधान एक होगा अगर बनाएंगे तो, साथ में एक ही सदन होगा संसद के अंदर। हालांकि इंग्लैंड में दो हैं, ये एक एक्सेप्शन की बात है, बट जो रूल है उसके हिसाब से यूनिटरी देश में एक ही सदन होता है।
सारा सिस्टम कार्यपालिका एक, विधायिका एक, न्यायपालिका एक। तो हमारा देश जो भारत देश में कौन सा सिस्टम लागू होता है? इनमें से परिसंघात्मक देश आज के दिन क्या है, बेसिकली संस्थाएं हैं, जैसे सार्क है, यूएनओ है, इनके अंदर क्या आप जब चाहे सदस्य बन सकते हैं, जब चाहे सदस्यता वापस ले सकते हैं। दूसरा है संघात्मक देश, लगभग दुनिया के सभी देश आज के दिन संघात्मक हैं, वही सिस्टम उनके अंदर लागू होता है। एकात्मक देश के भी कई सारे उदाहरण दुनिया में हैं, जनरली छोटे देश ज़्यादा होते हैं। भारत का जो सिस्टम है इनमें से वो कौन सा है? तो भारत ना तो federation है और ना ही भारत यूनिटरी है। इन दोनों में से हमने कोई कोई खास बात ले रखी है। जैसे हमारे देश में एक ही संविधान है जो यूनिटरी देश की पहचान है। हमारे देश में संसद में दो सदन हैं जो federation की संघात्मक देश की पहचान है। हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और कई सारी स्टेट गवर्नमेंट होती हैं जो federation की पहचान है। सरकार के दो स्तर हैं बेसिकली, ये भी federation की पहचान है। फिलहाल भारत में सरकार के तीन स्तर हो गए हैं, बल्कि आगे देखेंगे समझेंगे। साथ ही में हमने जो जैसे अगर हमारे देश में इमरजेंसी लग जाती है तो हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट रह जाती है, स्टेट गवर्नमेंट समाप्त हो जाती हैं। ये एक एकात्मक देश की पहचान है। तो एकात्मक देश की भी कुछ खूबियाँ हमने ले रखी हैं। संविधान है भाई, हमारी जो federation है, जैसे कार्यपालिका हमारी एग्जीक्यूटिव है, हमारी लेजिस्लेटिव है, तो हमारे एग्जीक्यूटिव भी दो हैं, ऊपर की तरफ राष्ट्रपति है, नीचे राज्यपाल है, और लेजिस्लेटिव भी दो हैं, ऊपर की तरफ संसद और नीचे विधानसभाएं हैं। लेकिन जो यूनिटरी का जो सिस्टम है वो है जुडिशरी। हमारे देश की जो न्यायपालिका है वह बेसिकली क्या है, वो है यूनिटरी। एक जो सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, वो एक ही चेन है। राज्य का अलग से कोई भी कोर्ट नहीं होता, ये सब के सब सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं। अब आई थिंक आपको समझ में आएगा होगा कि केंद्र राज्य संबंधों के आधार पर देश कैसे बनाए जाते हैं। अगला जो सिस्टम है वो है कार्यपालिका और विधायिका के संबंधों के आधार पर देश कैसे होते हैं, on the basis of executive and legislative relation. पहला है संसदीय कार्यपालिका, पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव। अब पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या है भाई, संसद हमारे देश में एक, जैसे ये है हमारी संसद, इस संसद के अंदर तीन मेन चीज़ें होती हैं। सबसे पहली चीज़ है भारत का प्रेसिडेंट, दूसरा है राज्यसभा और तीसरा है लोकसभा।
तो संसद में कौन कौन इंक्लूड है? राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा जो है वो बेसिकली राज्यों के बारे में सोचती है और देश हमारा लोकतांत्रिक है और जनता ने डायरेक्टली इलेक्शन किए हैं, अपने एमपी को वोट डाली है, वे एमपी यहाँ पे बैठे हुए हैं, लगभग पाँच सौ तैंतालीस एम को जनता ने वोट डाली हुई है। वे पाँच सौ तैंतालीस आदमी जनता के हैं, जनता द्वारा भेजे गए हैं। उन पाँच सौ तैंतालीस आदमी और राज्यसभा के जो हैं वे राज्यों की जो विधानसभाएं हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, उन्होंने इनको वोट डाला हुआ है। तो राज्यसभा का सरकार बनाने में कोई रोल नहीं है, मेन रोल है लोकसभा का। लोकसभा की जो मेजोरिटी है उसकी हाफ प्लस वन मेजोरिटी, मतलब लगभग दो सौ बहत्तर आदमी, पाँच सौ तैंतालीस का हाफ मेजोरिटी है दो सौ बहत्तर आदमी। अगर लोकसभा के दो सौ बहत्तर एमपी किसी भी लोकसभा के मेंबर को, राज्यसभा के मेंबर को, या इनमें से कोई एमपी हो ही नहीं, छः महीने तक तो ऐसे इंसान को प्रधानमंत्री बना सकते हैं जो एमपी है ही नहीं। तो ऐसे इंसान को जो लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, वे दो सौ बहत्तर आदमी उसे भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए हमारी तरफ से ये इंसान भारत का प्रधानमंत्री बनना चाहिए। तो भारत का राष्ट्रपति उसे प्रधानमंत्री और शपथ दिलाने के बाद वो प्रधानमंत्री लोकसभा में से, राज्यसभा में से या किसी अन्य व्यक्ति को जो किसी सदन का सदस्य नहीं है, छः महीने के अंदर बन जाना चाहिए। अलग अलग मंत्रियों के रूप में तैयार कर देता है। जैसे भारत में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं और साथ में उनके बहुत सारे एमपी हैं जिनको उन्होंने एक, एक मंत्री परिषद के रूप में बनाया हुआ है। ठीक है, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तैयार होती है और उससे भारत देश चलता है। तो एग्जीक्यूटिव मतलब बेसिकली जो भी एग्जीक्यूट करने वाले हैं वो संसद के अंदर से ही निकलते हैं, इसको कहते हैं संसदीय कार्यपालिका। तो अध्यक्षीय कार्यपालिका में क्या है वो देखते हैं। अध्यक्षीय कार्यपालिका में बेसिकली जैसे मान लो ये एक पार्लियामेंट है
कांग्रेस है।
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की, मान लो इस पार्लियामेंट के अंदर बेसिकली दो सदन हैं। एक सदन का नाम है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधित्व सभा, और दूसरी सभा उसको कहते हैं, दूसरा सदन उसको कहते हैं सीनेट। जैसे ये हमारी लोकसभा और ये हमारी राज्यसभा, ऐसे टाइप में। हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में 435 आदमी होते हैं और सीनेट के अंदर आदमी होते हैं 100। हर राज्य से दो आदमी आते हैं तो 100 मेंबर टोटल हैं। 435 आदमी ये, 100 आदमी ये और तीन आदमी उनकी जो राजधानी है उसकी तरफ से आते हैं। टोटल 538 मेंबर इलेक्शन में भाग लेते हैं और वे इलेक्शन होते हैं अमेरिका के राष्ट्रपति के। वे 538 आदमी राष्ट्रपति को वोट डालते हैं, वो राष्ट्रपति बन गए हैं। अब मान लो अब की बार डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति बने। राष्ट्रपति बनने के बाद उन्होंने जिसको चाहे अपनी तरफ से मंत्री बना लिया। वहाँ पे ये लेजिस्लेटिव अपना अलग काम करती है और एग्जीक्यूटिव अपना अलग काम करती है। वे जिसको चाहे मंत्री बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो मंत्री संसद के अंदर बैठे। और अगर एक बार मंत्री बन गया तो उसके बाद वो संसद में जा भी नहीं सकता, उसका काम केवल एग्जीक्यूटिव का है। तो सरकार के जो ऑर्गन्स बना रखे हैं उन्होंने तीनों का अलग अलग काम दे रखा है अमेरिका के अंदर। अब क्या होता है, जब भी कोई देश बनता है दुनिया में तो ये दोनों सिस्टम लागू होते हैं। जैसे एकात्मक देश है, संसदीय कार्यपालिका है, ये देश है यूके। संघात्मक देश है, अध्यक्षीय कार्यपालिका है, ये देश है अमेरिका। संघात्मक और एकात्मक का मिश्रण है, साथ में संसदीय कार्यपालिका है, ये है भारत। तो भारत का जो सिस्टम है उसको कहते हैं Quasi Fedral, अर्ध संघात्मक। मतलब है तो संघात्मक, सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, और दोनों के अंदर ताकतें बटी हुई हैं और सारा सिस्टम चला रही हैं। कुछ व्यवस्थाएं हमने संघात्मक देश से ले रखी है, कुछ एकात्मक देश से ले रखी हैं। तो इसका मतलब अर्ध संघात्मक का है तो संघात्मक, लेकिन एकात्मक की तरफ झुकाव है। ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछेगा, अर्ध संघात्मक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, इस टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। अगली जो चीज़ आपको समझनी है वो है लोकतंत्र और संविधानवाद का ऐतिहासिक विकास क्या था। देखो क्या है, दुनिया में लोकतंत्र और संविधानवाद का क्या विकास हुआ। तो इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति का मतलब सिंपल सा है कि भाई इंग्लैंड में एक क्रांति हुई। देखो दो शब्द हैं, एक है एवोल्यूशन और एक है रेवोल्यूशन, क्रांति। देखो एवोल्यूशन का मतलब क्या होता है, एवोल्यूशन का मतलब होता है एक वस्तु, जैसे ये एक वस्तु है, ये चेंज हुई दूसरे में, फिर चेंज हुई तीसरे में, फिर चेंज हुई चौथे में, ऐसे करते करते धीरे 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 करके इसका नया रूप सामने आया, इसको कहते हैं एवोल्यूशन। जैसे मानव था, पहले एक स्टेज पार करी, फिर दूसरी की, फिर तीसरी की, अलग अलग टाइप के रूपों में इंसान बदलता गया और आज के दिन गूगल प्लस मानव हो रखा है। तो इसका मतलब मानव का एवोल्यूशन हुआ है। रेवोल्यूशन का मतलब होता है एकदम से हो जाना। जैसे आज के दिन एक देश में किंग पाया जाता है। वहाँ की जनता ने क्या किया भाई, राजा है उसकी मंत्री परिषद है, जनता दिमाग खराब हो गया, राजा के पास गई और जाके सीधा कहा भाई कि पद छोड़ो, और उसके खिलाफ नारे लगाए, लड़ाई झगड़े हुए, और इसका पूरा सिस्टम बंद करके और एक नया सिस्टम लागू किया राष्ट्रपति का। इसको कहते हैं रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन का मतलब सिंपल सा है कि भाई एकदम से कोई चीज़ बदल देना, एकदम से कोई चीज़ बदलाव में आती तो उसे रेवोल्यूशन कहा जाता है। एवोल्यूशन का मतलब जैसे आप फोर जी फ़ोन इस्तेमाल करें तो उसके साथ लिखा आता है L T E, long term evolution. Long term evolution का मतलब one G, two G, three G, फिर फोर जी आया, तो एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा। इसकी बजाय वन जी के बाद सीधा फोर जी आ जाता तो आता लिखा शॉर्ट टर्म रेवोल्यूशन, मतलब छोटे समय की क्रांति, ऐसे टाइप को आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इंग्लैंड की एक क्रांति हुई थी सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में। वहाँ का एक राजा होता था जेम्स सेकंड। उस जेम्स सेकंड के टाइम पे जनता ने कहा भाई हमें आपका सिस्टम पसंद नहीं है और आप राजा पद छोड़ दीजिए। तो इंग्लैंड के राजा ने बिना लड़ाई झगड़ा किए और अपना पद छोड़ दिया था। अब सोचो कि क्रांति हुई, क्रांति का मतलब पूरा सिस्टम बदला, वहाँ पर खून की एक बूंद तक नहीं गिरी, इसको कहते हैं गौरवपूर्ण क्रांति। दुनिया में बहुत सारी क्रांतियाँ हुई हैं, लेकिन उनमें लड़ाई झगड़े, जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन हमने बंद करके और ब्रिटिश क्राउन का शासन लागू कर दिया था, तो इसीलिए कहा गया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो क्रांति शब्द से आप समझ गए होंगे। इसके बाद इंग्लैंड की जो गौरवपूर्ण क्रांति थी, वहाँ का जो राजा था उसके जाने के बाद जनता ने संसद वगैरह बना ली, लेकिन फिर भी सिस्टम सेटअप नहीं हुआ। उनको लगा भाई राजा कितना अच्छा था, तो राजा को ढूंढा, खूब मिला नहीं, तो उसकी जो लड़की थी और उसका दामाद था मैरी और विलियम, उनका ही राज्याभिषेक कर दिया और राजा बना दिए। तो वहाँ के सिस्टम को कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क, मतलब संवैधानिक राजतंत्र। ये शब्द आपको सुनने में मिलेगा। अमेरिकी जो क्रांति है, बेसिकली American Revolution का हमने देखा था अमेरिका में भाई क्या हुआ था कि भाई इंग्लैंड नाम के देश ने अमेरिका को अपने कब्जे में किया हुआ था, और इंग्लैंड को जब कब इंग्लैंड का जो कब्जा था इसके ऊपर, तो इन्होंने सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में बोस्टन टी पार्टी नाम की घटना घटी थी, लड़ाई शुरू हुई थी। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी से सत्रह सौ तिरासी ईस्वी तक युद्ध चला था। सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में वहाँ पे उन्होंने घोषित कर दिया था कि हम एक अलग राष्ट्र हैं। उसके बाद सात साल लड़ाई के बाद सत्रह सौ तिरासी ईस्वी, तीन सितंबर सत्रह सौ तिरासी ईस्वी को अमेरिका आज़ाद हुआ था। चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को अमेरिका ने घोषित किया था कि हम एक स्वतंत्र राष्ट्र हैं। तो दुनिया का पहला लिखित संविधान उन्होंने बनाया था, इसीलिए संविधान के विकास में अमेरिकी क्रांति का काफ़ी बड़ा रोल है। इसके बाद है फ्रांसीसी क्रांति, French Revolution. एक राजा होता था लुई सिक्सटीन, ठीक है, बूर्बो नाम का एक वंश था, उसका एक राजा था। लुई सिक्सटीन नाम के राजा से जनता काफ़ी परेशान हो गई थी और मतलब खाने के लिए देश में अनाज तक नहीं रह गया था, तो जनता ने उसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी और उसको पद से हटा गए और अलग अलग तरीके से सिस्टम बदला था। हालांकि एक ही क्रांति में चार चार संविधान लिख दिए गए थे, लेकिन मतलब अपने पथ से भ्रष्ट हो गई थी क्रांति, बहुत अच्छे से जो सोच से चली थी उस सोच पे पहुंच नहीं पाई। आखिर में दोबारा से ही राजा का सिस्टम आया। उस टाइम पर नेपोलियन नाम का आदमी होता था, तो नेपोलियन ने ही राजा बना लिया अपने आप को। बाद में दोबारा फिर फ्रांसीसी क्रांति की वजह से दोबारा फिर फ्रांस में मतलब संविधान लिखा गया। तो बेसिकली क्या है कि French Revolution से भी दुनिया में संविधान का काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल माना जाता है। लोकतंत्र के प्रकार क्या क्या होते हैं? तो लोकतंत्र के क्या प्रकार है? बेसिकली कानून बनाने में जनता की क्या भागीदारी है, उसके आधार पर लोकतंत्र होता है। विचारधारा उस लोकतंत्र की क्या है, उस आधार पर लोकतंत्र होता है। और राजनीतिक दलों की संख्या क्या है, इस आधार पर भी लोकतंत्र होते हैं। तो लोकतंत्र का पहला प्रकार है कानून बनाने में जनता की भागीदारी क्या है, कि जनता अगर कानून बनाना पड़े देश का तो जनता क्या भागीदारी रखती है, उसको कहते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब क्या है? जैसे ये है पॉपुलेशन, जनता, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ आदमियों को चुन के पार्लियामेंट में, विधानसभा में भेज दिया, इन्होंने बैठ के कानून बनाया, लेकिन इस जनता से कोई रिलेशन नहीं रखा। ये है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, इनडायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब है ये है पब्लिक, और जनता ने चुना पार्लियामेंट को, विधानसभाओं को, और जब कानून बनता है तो इसमें जनता की भी राय इंपॉर्टेंट है और पार्लियामेंट की तो है ही है। साथ ही यदि जनता चाहे कि हमें ये कानून चाहिए, वैसा कानून जनता बनवा सकती है अपने हिसाब से। ऐसे देश को प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं, डायरेक्ट। तो कानून बनाने में जनता की डायरेक्ट भागीदारी हो, वे जो चाहे कानून चलवा सकते हैं, जो चाहे कानून बंद करवा सकते हैं। ऐसा देश है स्विट्जरलैंड। तो दुनिया में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का घर कहते हैं स्विट्जरलैंड को। बाकी दुनिया में जो देश हैं, पॉपुलेशन भी एक बड़ा मैटर रखती है यहाँ पे, पॉपुलेशन की वजह से भी काफ़ी चीज़ें बदल जाती हैं। तो बाकी जो दुनिया के देश हैं वो बेसिकली अप्रत्यक्ष लोकतंत्र के देश माने जाते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा, विचारधारा के आधार पर ऐसा देश जहाँ पर जनता को ज़्यादा छूट दी जाए, स्वतंत्रता दी जाए, उसे उदारवादी लोकतंत्र कहा जाता है, लिबरल। और ऐसा देश जिसमें जनता को बराबर करने की कोशिश की जाए, हर तरीके से उनको सुविधाएं दी, समान बनाने के लिए, उसको समाजवादी लोकतंत्र कहा जाता है। तीसरा लोकतंत्र का प्रकार है वो है राजनीतिक दलों की संख्या के आधार पर। ऐसा देश जहाँ पर एक ही दल हो जैसे चाइना, ऐसा देश जहाँ पर दो दल हो जैसे अमेरिका, इंग्लैंड, और ऐसा देश जहाँ पर दलों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जैसे भारत। इस आधार पर भी लोकतंत्र को बांटा गया है।
लोकतंत्र के बाद अगली जो चीज़ है वो है संविधान। संविधान के प्रकार, क्योंकि हमने लोकतंत्र और संविधान का विकास देखा तो इनके भी प्रकार देख लेते साथ साथ। तो संविधान का जो प्रकार है, पहला प्रकार है लिखने के आधार पर, मतलब संविधान या तो है लिखित या है अलिखित। तो आइए समझते हैं। देखो, एक है लिखित संविधान, रिटन constitution. लिखित संविधान का मतलब है सिंपल सा, देखो क्या है, कोई भी संविधान है चाहे वो लिखित है चाहे वो अलिखित है, सिंपल सा मतलब है कि भाई दोनों के दोनों लिखे हुए हैं। कोई ऐसा संविधान है ही नहीं दुनिया में जो लिखा ना हो, लिखे सभी हैं। इनको लिखित अलिखित क्यों कहते हैं? लिखित का मतलब सिंपल सा है कि जहां पर एक कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाई गई हो, एक संविधान सभा बनाई गई हो, उन्होंने बैठ के देश का संविधान लिखा हो, उसको कहते हैं लिखित संविधान वाला देश। ऐसा देश जहां पर समय के हिसाब से संविधान डेवलप हुआ हो, लिखा तो वो भी है सारा। सोच के देखो, हमें अपने लिखे लिखाए कानून याद नहीं हो रहे हैं तो बिना लिखे कैसे याद रखेंगे? तो लिखे हुए सब कुछ हैं। जैसे आपको याद हो अगर, भारत में जब इंग्लैंड नाम का जो देश है उसका संविधान है लिखित, उनका संविधान किस टाइप का है? उन्होंने एक्ट्स के माध्यम से अपने संविधान को डेवलप किया है। एक्ट के माध्यम से मतलब, जैसे भारत में एक एक्ट आया सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का एक्ट, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी का एक्ट, अठारह सौ तेरह का एक्ट, अठारह सौ तैंतीस का एक्ट, अठारह सौ तिरपन का एक्ट, अठारह सौ अट्ठावन का एक्ट, अठारह सौ इकसठ का एक्ट, अठारह सौ बानवे का एक्ट, उन्नीस सौ नौ का एक्ट, मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं, उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी का भारत शासन अधिनियम और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का एक्ट। भारत के बनने से पहले जब तक भारत अंग्रेजों के अधीन था, जब तक भारत का संविधान नहीं बना था, तब तक भारत एक्ट के माध्यम से चलता था। इनमें सबसे बड़ा एक्ट था 1935 का भारत शासन अधिनियम। अब बात यह है कि अगर इन्हीं एक्ट्स को हम अपने देश का कानून बना देते, इन्हीं के हिसाब से देश चला लेते, तो उस हिसाब से हमारा देश का संविधान हो जाता है अलिखित। लेकिन हमने कहा नहीं, हमारे देश में एक संविधान सभा बैठेगी, कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बैठेगी और वो संविधान लिखेगी। हालांकि हमने लगभग चीज़ें उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी के एक्ट से ऐसी कैसी ले रखी हैं, लेकिन हमने लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा, इसीलिए हमारे देश का संविधान है लिखित। जैसे अमेरिका का संविधान, फ्रांस का संविधान, जिस देश के लिए संविधान सभा बैठी और संविधान लिखा उसको कहते हैं लिखित संविधान। जिसके लिए संविधान सभा नहीं बैठी और उनके लिए कोई संविधान नहीं लिखा, राजा थे जो भी शासक थे उन्होंने समय समय पर ज़रूरत के हिसाब से कानून बनाए, एक्ट्स बनाए और वे आज तक देश को चला रहे हैं, उसको कह ले अलिखित संविधान का देश। जैसे इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, ये सब अलिखित संविधान के देश माने जाते हैं। दूसरा संविधान का प्रकार है वो है उसमें बदलाव करने के आधार पर। अगर संविधान में कोई बात बदलनी हो, जैसे मान लो एक बुक है constitution, इसके अंदर कोई शब्द बदलना है, कोई लाइन बदलनी है या पूरी बात बदलनी है, तो बदलाव करना कितना आसान या मुश्किल है उसके हिसाब से इसको कहते हैं कठोर संविधान, लचीला संविधान या मिश्रित संविधान। अब लचीले का मतलब क्या है कि सिंपली बात कही कि यह बात बदलनी है और वो बदल सेकंडों बदल दी, मतलब कुछ समय लिया और बदल दी, बदलना आसान है। तो ऐसे देश के संविधान को कहते हैं लचीला, सुनम्य या फ्लेक्सिबल। ऐसा संविधान है इंग्लैंड का। वहाँ की जो हाउस ऑफ कॉमन्स है, जो बात चाहे बदल सकती है। दूसरा है कठोर या अनम्य या रिजिड। ऐसा संविधान जिसमें कोई बात बदलनी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो, जैसे अमेरिका का संविधान। अमेरिका का संविधान सत्रह सौ नवासी ईस्वी में शुरू हुआ था। आज तक अमेरिका के संविधान में मात्र सत्ताईस संशोधन हुए हैं। तो बिल ऑफ राइट्स के नाम से एक कानून बनाया गया सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में। दस संविधान संशोधन तो एक ही साल में कर दिए थे सत्रह सौ इक्यानवे में। उसके बाद से आज तक लगभग सत्रह संविधान संशोधन हुए। तो वहाँ पे बात बदलना कितना मुश्किल है, दुनिया का सबसे कठोर संविधान है। तीसरा है भारत का संविधान, वो है मिक्स, मतलब मिश्रित। हमारे देश के संविधान में कुछ भी बात बदलनी हो, कुछ बातें जो हमें लगती हैं कि इन बातों के बदलने से कोई खास फर्क नहीं पड़ता, ऐसी बातें बदलने का प्रोसीजर हमने अलग बनाया हुआ है। ऐसी बातें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जिनको बदलना, अगर इनको बदलते तो इससे हमारे देश के संविधान के मीनिंग्स बदल जाते हैं, तो उनको बदलने के लिए हमने क्या कर रखा है, उनको बदलने के लिए प्रोसीजर अलग रखा हुआ है। तो बेसिकली हमारे देश के संविधान में कुछ बातें ऐसी हैं जो बदलनी आसान है, कुछ बातें ऐसी जो बदलनी मुश्किल है। जब हम अपने देश के संविधान संशोधन को पढ़ेंगे, पूरा चैप्टर है संविधान में, एक अलग से भाग है, भाग नंबर बीस, जिसमें संविधान संशोधन के बारे में बताया गया है, तो उसको अच्छे से समझेंगे कि कैसे कैसे प्रोसीजर हमने बनाए हुए हैं जिससे हमारे देश के संविधान को बदला जा सकता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आज का कार्यक्रम समाप्त करते हैं। तो क्या मैं आपको समझा पाया? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। इससे आगे की जो बातें होंगी वे अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.